तो आप देख सकते हो मैंने अपने मुर्गी के छत के ऊपर दोस्तों लिंटर लगा दिया मतलब
तो दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारी एक rat फीमेल बाकी थी बच्चे डिलीवर करने में, वो आज कर रही।
दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आप लोगों को मेरे petsvlog में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये जो मेरे parrot का केस था, अब मैं इसमें parrot नहीं रखता हूँ दोस्तों, अब मैंने इसमें rabbit रखा हुआ है और जो फिंच है दोस्तों मुझे इसी केज में रिलीज करना है। तो चलिए बिना देरी के इस केज में हम फिंच को छोड़ते हैं। फिंच के लिए दोस्तों मैंने मटकी उटकी ऑलरेडी लगा रखा है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के फिंच को करते हैं बड़े से केज में रिलीज।
तो दोस्तों आप हमारे फिंच को देख सकते हो। तो इसको हमें करना है बड़े से केज में रिलीज। तो मैं क्या करता हूँ, ये देख सकते हो आप, मैं लॉक इनका खोलता हूँ, दरवाजे को ओपन करता हूँ एंड फिंच को रिलीज करता हूँ। एंड rabbit कितना प्यारा लग रहा है ना इस केज में, आप देख सकते हो यहाँ पे। और एक rabbit हमारा उस साइड है, उधर भी घूम फिर रहा है। मेरा इतना rabbit है पूछिए मत कितने रैबिट्स हैं। तो मतलब कि एक में मैं नहीं रख सकता उन्हें, क्योंकि एक में रखने से वो सब लड़ाई करते हैं, तो मुझे अलग-अलग रखना पड़ता है, ये बहुत बुरा लगता है। और मैंने फिंच के लिए मटकियाँ स्टिक लगा रखा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अपने फिंच को रिलीज करता हूँ। तो यहाँ पे पहले मैं इसका लॉक खोल लेता हूँ, मतलब ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने सभी फिंच को कर दिया है रिलीज। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कुल छः फिंच यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे, कुल छः फिंच है दोस्तों।
कल एक फिंच पकड़नी।
यहाँ पे मैंने इनको रिलीज किया हुआ और देखने में ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और आइए मैं आपको अपने rabbit से मिलाता हूँ। यहाँ पे हमारा मेल rabbit रो सॉरी दोस्तों सो रहा है एंड जो फीमेल है वो एक अंदर बैठी हुई है और एक बाहर है।
मोटवा के
तो ये नज़ारा बहुत ही प्यारा लग रहा है।
तो आप देख सकते हो मैंने अपने मुर्गी के छत के ऊपर दोस्तों लिंटर लगा दिया, मतलब मट्टी से दोस्तों मैंने यहाँ पे प्लेन पूरा कर दिया। अभी मैं आपको अच्छी तरीके से दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखने में बहुत ही प्यारा केज लग रहा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पूरे अपने मुर्गी के केज में लिंटर लगाया हुआ है। ऐसे दोस्तों छत उनका मिट्टी का बना दिया है, इससे ये देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। एंड जो कि इसमें बहुत कबाड़ रहता था, अब वो कुछ भी नहीं है और देखने में साफ भी लग रहा है, साफ स्वच्छ और देखने में अच्छा भी।
तो दोस्तों यहाँ पे मेरी कुड़ुक मुर्गी हुई है, आप देख सकते हो। आज 19 दिन कंप्लीट हो चुके हैं, 19 दिन दोस्तों, और 2 दिन बाकी हैं। और हमारे यहाँ पे rabbit सो रहे हैं और जो फिंच हमारी नेस्टिंग कर रही है, देख सकते हो आप, दो फिंच इसके अंदर गई हुई हैं। अब दोस्तों बहुत जल्द ये सब अंडे देंगी, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे दो फिंच नेस्टिंग कर रही हैं एंड बहुत जल्द
गुड न्यूज़ आने वाला है कि हमारी फिंच के एग्स आ जाएँगे, अंडे आ जाएँगे।
दोस्तों हमारी फीमेल rat बहुत ढेर सारे बच्चे दे रही है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग को उनके बच्चों को भी दिखाता हूँ कि सफ़ेद फीमेल कैसे दोस्तों rat जो है वो बेबी डिलीवर करती हैं, बच्चों को कैसे वो देती हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के मैं आप लोग को दिखाता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारी एक rat फीमेल बाकी थी बच्चे डिलीवर करने में, वो आज कर रही है। और आप देख सकते हो ये किस प्रकार से रैब rat जो हैं वो बच्चे देती हैं, आप देख सकते हो। और मैं आप लोग के लिए ये वीडियो बनाया हूँ क्योंकि बहुत भाई कमेंट भी कर रहे थे। और हमारे जो सफ़ेद चूहे हैं वो कुल बहुत ढेर सारे बच्चे दी हैं और जिसमें से मेरे कम से कम बीस बच्चे तो एक्सपायर कर गए हैं क्योंकि फ़र्स्ट टाइम फीमेल बेबी देती हैं तो उनको मतलब ऐसे पता नहीं रहता है कि मुझे कैसे क्या कैसे केयर उनका करना है। तो इससे ये हुआ है और बहुत ढेर सारे इसमें से फीमेल फ़र्स्ट बार बेबी ले कर रही हैं। जैसे कि ये जो फीमेल बेबी दे रही है ना, इसका फ़र्स्ट टाइम ये है और ये आप देख सकते हो। और जो दे रही है इसमें से भी एक दो बेबी एक्सपायर हो सकते हैं क्योंकि फ़र्स्ट टाइम दे रही है, मतलब उतना नॉलेज इनको नहीं रहता है कि कैसे अपने बच्चे का मुझे केयर करना है। तो फ़र्स्ट टाइम तो ऐसा होता ही है। और मेरा जो केज है वो छोटा है तो मुझे केज को अपने बड़ा साइज़ का करना है, न्यू केज इन्हें देना है जिससे कि बेबी और इनकी मम्मी अच्छी तरीके से रहें। ये जो जाली वाला मैं केज यूज करता हूँ यही जाली वाला मुझे चाहिए, पर वो जाली वाला मुझे केज अब इधर अवेलेबल नहीं होता है, नहीं मिल पाता है, इसीलिए मैं नहीं ला पाता हूँ। और जैसे जो बड़े वाले जाली होते हैं उसमें से बच्चे आसानी से निकल जाते हैं। तो मुझे ये केज जैसे ही कहीं पे मिलेगा मैं तुरंत खरीद कर लाऊंगा। इस टाइम मुझे कहीं भी मैंने बहुत ढूंढा पर ये नहीं मिला।
तो आज के लिए इतना ही। आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।